तो आदे गंटा वो बैठा रहेगा आपसे बैट लेगा लेकिन तुछे यूटूबर जो है ना वो घर में घुश करके जबर्जस्ति कर रहे हैं उसको थपड से बात करिए थपड से डरने की जरूरत है यह सरकार हमारे साथ है और प्रसासन से भी कॉल आया मेरे पास कि आप क ग्रफड़्य भोजी वा किया तो आप लोग सभी लोग जानते हैं कि इंते मर्जी से कोई काम नहीं करती है जब βी मैंने कदम आप-बोखा realizar punishment क्या किया कमेंट किमेट के द्वरा उसा मैं काम करती हूं दोस्तों यह है Snapchat का मतलब यह हैं यहां करने आपने आपि और में करने आफद efecto और भरतु कर द्व्या के पेंधी कि उनो है कि पिकाई यहां सो के द्वाइग और स्चाहई कि उन्हाया स्थ दूरी का रास्ता है और आठ से नौ बस्ते बस्ते वहां से लास निकल चुकी थी तो मुझे कॉल आया मौली थाने पर आप आईए तो मैं मौली थाने पर डायरेक्ट गई पहली बात यह हो गई और दूसरी बात दोस्तों यह है कि सुनने में आ रहा है कि विश्णूराज के उपर एक ही धारा लगा है और वो जब गुना साबित हो जाएगा तब और धारा हो सकता है लगे प्रसासन के उपर हमें पूरा बिश्वास है प्रसासन से मेरा एक ही निवेदन है कि प्रसासन और भी दोसी हैं उनको भी तलास करें उनको भी पूस्ताच करें और जो भी वि है और आप लोगों से बतागा दे दोस्तों है वीडियों नहीं बनाना चाहतीती ती दूस्तों मेरा तभीत ब्लकुल खंड करहतेrep जाgroup को बहुत जादा शाम को लेकर कर प्रेसर हर चांप प्रेसर रहें कि दोस्तों मेधिक 좋은 दोस्तों को गलती को एक्सेप्ट कर लिया है उन्होंने मेरे पास कॉल किया था और बोला कि मुझे घटना की जानकारी पूरा नहीं था जो संत गबीर नगर वाली महिला थी जो महिला द्यक्ष के नाम पर बोल रही थी उन्होंने उनको गलत रिपोर्ट दिया था उसकी अधार पर उन्हो लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया बात करती है कि तुम बच्ची हो ये हो वो मैं कहती हूं आगर आप नॉलेज वाली हैं आप उमर्दार है तो आपको तो सोचना चाहिए कि घटना की पूरी जानकारी आप पहले ले लेती तब किसी आदमी के बारे में जच करती पहले ही आ मिला थी जो वहां पे मालती चोहां शरकार हो रहा था तहसा आयरा दो कानध अभॉड़ की यूटूबर हुँ तो चर कोड़ी दिखाए तूँमारी आवकात क्या है तुम किसी को कई लिखी हो गई हो इतनी बड़ी विद्धिवान हो गई हो कि किसी के बारे में तुम ऐसे बात करती हो पहले तो तुम अगर पत्रकारता पड़ी होती पत्रिकारी का नौलेज होता तुमको पत्रिकारी का तुमको साहिद नहीं पता होगा पढ़ाई किया जाता है उसमें सारा च का तो पढ़ा नहीं तुमने बस उठाया एक 500 का बोया का माइक और एक मुबाइल देखो हम ये नहीं कहते हैं कि तुम गलत हो हम ये कह रहे हैं जो तुम TRP बटोर रहे हो गोरकपुरिया बोजी दो कोड़ी की गोरकपुरिया बोजी यूटुबर इसके नाम से जो तुम TRP प अजोध्या वाले बाबु आप मीडिया वाले हो आप भी पत्रकारिता अगर पढ़े हैं आपको मैं कुछ बोल नहीं रही हूं आप भी बहुत कुछ बोले हो अगर कुछ पढ़े हैं तो किसी महिला के बारे में किस तरीके से बात किया जाता है पहले ये पढ़ाई कर लीज उसके बाद किसी महिला के बारे में आप इस तरह से question पूछिए और कहीं ना कहीं आप बोल रहे हो कि बहन मा की मैंने वहां पे गाली दी तो मैं आपको बता दूँ अच्छे से कान में तेल डार करके जा करके वो वीडियो देख लीजिए कि वहां पे बहन मा का मैंने कोई गाल आप अगर सवाल वहां पर तो कोई पूछने का सवाली नहीं होता है कि आप कोई भी कितने भी बड़ी मीडिया हो वहां पे एक किसी का दहा संसकार हो रहा है वहां पे इंटर्वियो लेने वाला टाइम नहीं था पहली बात information के लिए बता दूँ और दूसरी बात अगर बात याद है कि मैंने अपने महादेय जी को क्यों भगाया था पॉइंटिड नोटिस पॉइंट को नोटिस करिएगा और फिर इस पे गौर करिएगा का आप गलती कहां किये हैं आप मैं मानती को आप चादे पढ़ी लिखे होंगे ठीक है मैं गवार हूं घास गड़ने वाली आपके सामने बोला गया है कि मैं घास गड़ने वाली हूं मैं बकरी चराने वाली हूं मैं जंगल से लकड़िया चुनने वाली हूं चूले पर खाना बनाने वाली हूं हां मैं एकसेप्ट करती हूं मैं चूले पर खाना बनाती हूं मैं अपना जीवन या अपन चूले पर करती हूँ एक मिट्टी से उठी हूँ एक जो पड़ी में रह करके आगे बढ़ी हूँ ठीक है तुम्हारे तरह एसी में बैठके मैं बात नहीं करती हूँ यह देखो मेरा घर देखलो कभी आये नहीं हो मेरे घर फीक है मेरे महाद्देवजी जब गायब हुय थे मैंने तुम मेसं से भी मदद मांगा, तुमने मेरा इंटरव्यू फोन पैर याद है कि नहीं मैं याद है तो मैं दिला दूं। मैंने हर उस ब्यक्ति से मदद मांगा था जिसे मुझे लगा कि हाँ ये ब्यक्ति मेरा मदद कर सकता है अगर किसी महिला का पती गायब हो जाता है उससे बिना बताए तो महिला रोएगी नहीं तरपेगी नहीं पुलिस के पास नहीं जाएगी प्रसासन के पास नहीं जाएगी तो क्या करेगी आपके हिसाब से क्या लगता है कि वो क्या करेगी चुप चप बैठी रहेगी इंतजार करेगी कहां उसका पती फोन कप करेगा जबकि उसके पती को गए हुए यह खपती हो गए है कहीं कोई सुराग नहीं मिल रहा है तो टाइम ओफ अजुद्या वाले मैं आपका बहुत रिस्पेक्ट करत करते नहीं है ठीक है एक मिनट में सिधा करती हूं मैं एक मिनट नहीं लगता है सिधा करने में ठीक है तुम चिला चिला के बात करोगे तुम सोच रहे हो तुम जीत जाओगे एक महिला की आवाज दबा दोगे ऐसा कभी नहीं होगा पहली बात और दूसरी बात यह है कि तुम मेरे नाम से होते हैं कौन हो टी आर्पी बटोरने वाले पताओ तुम मेरे से आये बाइट लेने मेरे से पूछने आये कि सच्चाई क्या है बिसनुराज के घर गये तुम सच्चाई पूछने बिसनुराज के ससुर्जी से तुम गये सच्चाई पूछने पटना में जा या निकी तुम भी गलत हो विनमानमी जी को मंद्धिं घर मेरे घर मैथने गुजे . रखंबर कमतई। ठीक है पहली बात और रह गई मालती चोहान के पिता की बात वो आर्थिक स्थिती से मांसिक स्थिती से हर एक अस्तर से कमजोड हैं उनका मैं अगर मदद कर रही हूं तो क्या इसमें मैं गुना की हूं तुम बताओ मुझे मैं गुना की हूं मैं पूछती हूं तुम लाखो कर तुम्हें एक लाग दो मैं डेल लाग देती हूं दोगे नहीं दोगे तुमको बस बड़ी-बड़ी बाते करने आती हैं लोगको उपर कीचर उचाणना आता है अगर तुम सचे रिपोटर होते तो एक बार मेरा नंबर था एक बार मुझसे कॉल करके पूछे नहीं तुम्हे तो से हम पूछातानी का सचाहिए बताओ रिंकी निसाद मार नाम बाबू ताइम आप अजोध्या वाले हमार नाम रिंकी निसाद बाव जाई भावजी कहले में तो के सरम आवता कौनों बात नहीं हमें जरूरी बिनायवा तुरे इसन इंसान के मुह से मापन भावजी ना लो लेंगे व्यू नहीं बनाना चाहते थे लेकीन लोग यहदी एक महिला की तनी महिला को इसकाड़ चरी नहीं को लिए अब कि अपने आपको कुछ करेगी ठीक है जब तक उसको कुछ कोई कुछ करे ना और दोस्तों आप लोग को बता दें मालती चोहान के माईके में जाकर के जबरजस्ती मीडिया वाले घर में घुस घुस कर रिपोर्टिंग कर रहे हैं तो हम बता देते हैं मेरे पास बार बार कॉल अगर मालती चोहान के घर अगर हम चले गए ना जो भी मीडिया वाले मिल गए न तो थपड़ से बात करेंगे इस समझ लीजिए पहले तो आप मालती की सिष्टर जो सांती आपसे पता दें पहले आप आईडी मांगिए एक आईडी प्रूप मांगिए आदार कार्ड मांग आप से बाइट लेगा लेकिन तुछे यूटूबर जो है ना वह घर में घुच करके जबर्जस्ति कर रहा है उसको थपड़ से बात करिए तपड़ से डरने की जरूरत है यह सरकार हमारे साथ है और प्रसाशन से भी कॉल आया मेरे पास कि आप किसी को बाइट मत दिजिए तुम को लग रहा होगा कि हम परधान मंत्री बन रहे हैं तो घलत बोल रहेती प्रधान मंत्री10 करके प्रधान मंत्री बन गया कि ईतने बड़े सिंग्र और गवया । तुम वाली को समझेoru तुम पता हें। तुम्हारी एसी तुमको मुबारक, हम जोपड़ी में पैदा हुए हैं, इसी जोपड़ी में चले जाएंगे, हमको यही हमारा स्वर्ग लगता है, संविधान लगता है, यही हमारा सब कुछ है, इस पे आच आती है, तो हम अपना जान भी लुटा देते हैं, ठीक है, तो बा कार्टा जा करके पढ़ लो की क्वेस्चन किया जाता है, ठीक है, उसके बाद किसी से सवाल जवाब करना,